यंग मेन असलेटिक क्लब के तरफ सें इकबादपूर नवाब अली पार्क में मिस्टर मुहमद अली कमर इंडियन वुमेन बॉक्सिंटीन के चीफ कोस को फैसिलिटेट किया गया जिसके मुख उद्धोपता थे कनवर्श एक नई मुद्दिन जहां उपस्थित ते फिनमूल कॉंग्रोस स्पोर्ट सेल वेज बिंगो के सबापती बाबुन बैनर जी और 78 वोट को ओडिनेटर निजामुद्दीन शम्थ और फोनिक्स कंपनी के एंडी गुलाम अश्रफ और उपस्थित के टी एंटी के बहुत सारे कर्मी आए सुनते हैं मुहमद अली कमर ने क्या कहा आली कमरे स्वंगे कॉंणें गेम्ज, एसियान गेम्ज, आजगे टोकियो ओलिम्पीक, आजगे बंगलार player, बंगलार coach, आजगे जेकाने मेरीकम, जेकाने सोडीता, जेकाने लवलीना, येकाने आजगे सवाई के निए आली कमर आजगे जे जे जागात हखेडी कोरे आजगे कार जून्म नामर भाबो देसेर हो आलीकमर जे सनमन दिये चे बांगला के हे थैं सनमने जौन नीजाम भाई एभेंग अमंदन नौिम भाई तादे स्लंगे कमार बोले ची जरे एइए आँ वान चले हिनल मद्धे आलीकमर नमे एक्टा रींग हबे तेही रिंग जटा हबे आमरा उद्वधन करवो इवें आमी बविधा काउड आगवो इवें आमी मुनोकरी मुखो मुन्तिर काचो आमरा आवबान जानाबो जाते आलीक अमरें नमे अक्टार रिंग हाए इवें भविश्वते आजगे स्वैलेन मननान नमे जामन स्टेडिय करवें एवें तान-नमे अलीकामा बैनिंग सेंटर हाए जगनते के बॉक्शिन रिंग तेके अनेक बंगलार छले मेरा उटियास भें इवें बांगला स्चले मेरा उटे आसले हम्रा समस्तो टोकी ओलिम्पीक कॉम्मेंज गेम तेसियां गेम ए छाराव जे कोनो गेम छोले आज गाम्रा नेसेलान नियाद भो बांगला नियाद इस प्लास तक चार अम्रा ठिक कोची इवें अलिक आमारे नितित ते वक्सिनेर रिंग हा बांगला स्चले में अलिक आमरी रहना चाहूंगा और उस टाइम भी मैं अलिक आमरी सोच रहा था अपने आपको ऐसे बॉक्सर मैंने जितने भी कॉम्पेटिशन किया है उस इसाब से मैं बॉक्सर को डिल किया कि बॉक्सर का मुझे पता है कि बॉक्सर का क्या प्राबलम होता है क्या उनको जरूरत होता है क्या उनको चाहिए उस तरह से मैंने बॉक्सर को डिल किया नहीं ऐसा नहीं कि मैं डिक्टेक्शन चीप वहां पे कि यह करना है तो यह कर हो बॉक्सर हमारा बाद भी सुने बॉक्सर ट्रेनिंग में 100 पर्जेंट दे इस हुसाब से हमने उन लोग को टैकल किया और हमेशा यह मैसूस करवाया है कि हम आपके साथ है आपको कोई लोड नहीं कोई जबरदस्ती नहीं आप प्रैक्टिस दिल लगा के करिए और बाकी जो भी आप लोगो इंस्पेक्टर के चाहिए फैसिलिटीज चाहिए वह मैं फेडरेशन से लड़कर क्या आपको देखें बॉक्सिंग और कोचिंग का सफर तो 20 साल का हो गया लेकिन का पर्फोमेंस वाइस जो कॉमनवेल गेम्स के बाद 20 साल हो गया तो बहुत अच्छा लग रहा है उस टाइम पे और भी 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 और भी पब्लीक पूरी खिदिरपूर की आई भी थी वह जो हमारा यादगार है वो जो याद है वो तुबारा से अभी कि यह सरी कि यह सीवनेश्व बिल्कुल बिल्कुल बुरे घरवालो मेले बनाना चलिए ठीक ए री तो एक इंटरनेशनल रिंग हमारा बंगाल में नहीं है सिमेंटेट रिंग जादा तर हम लोग यूज़ करते हैं लेकिन अभी एक रिंग के लिए बताए है तो वह रिंग हो जाता है तो हमारे बॉक्सर को जो बाहर खेलने के लिए जाते हैं उनको प्राबलम नहीं होगा क्योंकि बाहर का रिंग जो है वो स्पंजी होता है उसमें बहुत जल्दी आपका कुव जो है टाइट हो जाता हूं सिमेंटेड में प्रेक्टिस करते हैं वहां जाएंगे तो प्राबलम हो इसलिए मैं चाहता हूं कि वह उस हिसाफ से इंटरनेशनल इंग यहां पर हो और यहां प्रेक्टिस उसमें करे और और नेशनल में जाए आप लोग दिल लगा करें हाड़ वर्क करें अच्छा ट्रेनर के पास आप लोग जाएं उनसे कुछ लें आप लोग नई समझ में आता है और बॉट्प में यूट्वियुब में जाहें में समझ में आता है मेरा रचैन। आप मुससे कॉंटक्ट simon जैसा भी हेल्प होगा मैं करो मैं यहीं बोलना थोड़ा फिजिकल वर्क करें आप लोग ज्यादा तर यहीं देख रहा हूं बच्चे-बच्चे मुबाइल से के साथ खेल रहे हैं टाइम पास कर रहे हैं एक कोवीड भी उसका कारण है कि ज्यादा तर बच्चे बाहर नहीं पार रहे हैं खेल नहीं पार हैं तो मुबाइल ऑनलाइन क्लास और यह उससे हवेट हो जा रहा है कि मुबाइल 24 गंटा बच्चे-पास है पहले तो थोड़ा कम था लेकिन अभी जब से ऑनलाइन क्लास हो और बी बच्चों के पास मुबाइल जादा चला गया तो बच्चो तो आपको मालूम है कि जिस तरह अली कमर एक काम्याब स्पोर्ट्समेन के इलावा भी काम्याब कोच भी हुए है उनका इस बार बहुत हम लोग उमीद करें कि दोना चारिया और भी उनको मिलने का कोशिश हो ताकि वह और भी आगे का बढ़ सके और जहां तक बॉक्सिंग र जो कि उनको देखी कर बहुत सारा नया लड़का बॉक्सिंग में रुजहान अपना रखा है पहले बहुत कम बच्चे जो है या माबाप डरते थे कि बॉक्सिंग में देना डेंजर खेल है लेकिन अली कमर को जब से काम्याबी मिला उसके बाद से अभी घरगर में अली कमर में हुआ लेकिन सबसे ज़्यादा कामियाब पुलकाता पोर्ड में हुआ उसका वज़ा एक ही है कि यहां पर फुटबॉल प्रेमी क्रिकेट प्रेमी बॉक्सिंग प्रेमी हर खेल प्रेमी यहां पर रहते हैं इसका वज़ा है कि इतना कामियाब एक प्रोग्राम यहां हो स प्रस्ताव हुआ है तो आज ही यह स्टेज में तो इसके बारे में तफसील से कुछ बताना मेरे ख्याल से अभी ठीक नहीं होगा लेकिन इस पर जब बाबन बैने जी कहे दिया है ममता बैने जी के भाई ने जब इस बात को आपनों के सामने रखा है तो जरूर इस पर अमल कि रह चुका हूं रेलवे ट्रायल भी दिया है मैंने अली को मैंने वो मेरा कंदा पड़ के वो स्विविंग सीखता था और फिर क्याना मैं यादगार ताजा हुई है आज हम लोग कोशिस यही करेंगे कि ऐसा कुछ करें जिससे आने वाली पीड़ी इंकरेज हो इसमें खुर करने के लिए